UPPCS और ro/aro Exam में Normalization की प्रक्रिया को कभी भी स्वीकार नहीं किया जाना चाहिए और इसमें आप सभी भी अपनी पूर्ण असहमति दर्ज कराइए, क्योंकि ये UPPCS और ro/aro जैसी उत्तर प्रदेश राज्य की सबसे बड़ी परीक्षाओं की गरिमा को ख़त्म करने का प्रयास है। Normalization से परीक्षा की शुचिता, परीक्षा की पवित्रता पूरी तरीके से बाधित हो जाएगी। आज तक UPPCS Exam केवल एक शिफ्ट में होता आया था और आप सभी ने देखा था माननीय सर्वोच्च न्यायालय जी का सर्व, निर्णय भी आया है और माननीय सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय में ये कहा गया है कि परीक्षा की, जब परीक्षा का नोटिफिकेशन एक बार जारी हो जाता है तो उसकी प्रक्रिया में किसी भी तरीके का परिवर्तन नहीं किया जा सकता है। और निश्चित तौर पर <clears throat> जिस तरीके से लोक सेवा आयोग के द्वारा इस समय बदलाव किए गए, ro/aro की परीक्षा को तीन पाली में किया जाना, UPPCS की परीक्षा को दो शिफ्ट में किया जाना, Normalization की प्रक्रिया में लाकर इसको खड़ा कर देना, ये लाखों अभ्यर्थियों के भविष्य का सवाल है। बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे भी हैं जिनका अंतिम प्रयास होने वाला है और अंतिम प्रयास हो या ना हो, आप यदि UPPCS का एग्ज़ाम दे रहे हैं, ro/aro का एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो पहले तो वैसे भी बहुत लेट हो चुका है ये एग्ज़ाम, एक साल चला गया बच्चों का। 2024 की डेट निहारते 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 अब जो डेट आई है वो पूरी तरीके से स्वीकार्य। देखो, परीक्षा आज करा लें, कोई समस्या नहीं है, लेकिन परीक्षा में जिस तरीके से शुचिता भंग की गई, परीक्षा में Normalization की प्रक्रिया किसी भी तरीके से इस परीक्षा को बेहतर नहीं बनाएगी, इस परीक्षा को गर्त में ला करके ढकेल देगी। और इसीलिए बड़े स्तर का इस पे बहुत सारे छात्र एक साथ खड़े हो रहे हैं और सारे लोग एक महा आंदोलन की तैयारी में भी हैं। आपकी असहमति आपका अधिकार है, आपको असहमति दर्ज कराना चाहिए। इस प्रक्रिया को बिल्कुल भी स्वीकार नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि एक ऐसी परंपरा विकसित होगी। एक बार यदि Normalization से पेपर हो गया तो आप ये मान के चलिए कि UPPCS वैसे भी अब तो सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के बाद बहुत कम संभावना है, आयोग को अब समय रहते हुए नोटिफिकेशन जारी कर देना चाहिए। लेकिन एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, जो सबसे ज़्यादा ध्यान में रखना चाहिए, वो ये ध्यान में रखना चाहिए कि आप सभी लोग 11 नवंबर को 11 बजे प्रयागराज में आयोग के गेट नंबर 2 और 3 में एक महा आंदोलन का आयोजन हो रहा है और वो आंदोलन इसी Normalization की प्रक्रिया के खिलाफ है। कई बार क्या होता है, धरातल पर उतरकर अपने अधिकारों की लड़ाई मांगनी पड़ती है। कोई भी छात्र नहीं चाहता कि वो ज़मीनी स्तर पर जा कर के, जो कि परीक्षा आपने तिथि भी दे दी, आपने डेट भी दे दी, आनन फानन में पाँच नवंबर को नोटिफिकेशन जारी कर दिया। परीक्षा की डेट पे बच्चा तो ये चाहता है अब कल ही एग्जाम हो जाए, सबकी तैयारी ठीक है जो लोग पढ़ रहे हैं, लेकिन दो शिफ्ट में किसी भी हालत में परीक्षा को स्वीकार किया जाना UPPCS और ro/aro जैसी परीक्षाओं में एक ऐसी परंपरा का विकास करेगा जो आने वाले समय में, जो अभी तो हम लोग भुगतेंगे, जो लोग एग्जाम दे रहे हैं, और आने वाले समय पे जो छात्र इस एग्जाम में बैठेंगे वो सब भुगतेंगे। इसलिए इस परंपरा के खिलाफ Normalization किसी भी स्थिति में UPPCS में नहीं आना चाहिए। मैं भी इसका सख्त विरोध करता हूं। Normalization अपने आप में इतना घातक होगा कि परीक्षाओं की शुचिता को खत्म कर देगा। जहां जहां पर भी Normalization है वहां पर फॉर्मूले तो लगाए जाते हैं, लेकिन उन फॉर्मूलों से जो प्रभाव पड़ता है, एक औसत स्कोर कैसे तय करेगा? परीक्षाओं में प्रश्न सही नहीं होते हैं। परीक्षाओं में हर बार आप देखते हैं पाँच से दस क्वेश्चन गलत ही निकालते हैं। डेढ़ सौ क्वेश्चन होते हैं UPPCS के प्री एग्जाम पे, और ro/aro के एग्जाम पे 140 क्वेश्चन थे, इस बार 200 क्वेश्चन हो गए एक ही पेपर पे। पहले दोनों पेपर मर्ज कर दिया गया, और ऐसे में पूर्ण संभावना रहती है कि पाँच से दस क्वेश्चन ये गलत ही होते हैं हर बार। आयोग को मैं हमेशा एक ही आयोग से आग्रह करना चाहूँगा कि एक उच्च स्तरीय कमेटी बनाइए कि ये क्वेश्चन पेपर गलत कैसे बनते हैं, इस पे जांच होनी चाहिए। इन सब चीज़ों से क्या होगा, परीक्षा फंस जाएगी, आगे जाकर के बस वही होगा कि निर्णय कोर्ट से होंगे और लंबी प्रक्रियाओं में परीक्षाएं चली जाएंगी। तो बहुत सारे लोग होंगे आप में, इनमें से जितने भी ro/aro की परीक्षा को लेकर और पीसीएस की परीक्षा दे रहे होंगे, ज़्यादातर बच्चे कर आ, इस एग्ज़ाम को दे रहे हैं। अच्छा, बीपीएससी की परीक्षा भी दिसंबर में है, लेकिन वो एक ही शिफ्ट में हो रही है। देखिए वहाँ पर भी उतने ही फॉर्म भरे गए हैं। पाँच लाख अभ्यर्थियों से ज़्यादा अभ्यर्थियों के एग्ज़ाम लिए जा चुके हैं UPPCS में। तो <clears throat> इस समय छात्र बेचारे, अभी बहुत सारे लोग त्यौहार और पर्व से वापस लौट रहे हैं। दीपावली के बाद छठ महापर्व का जो ये पूरा का पूरा समय चल रहा है, तो अब जा कर के बच्चे जो है फ्री हुए हैं, वापस लौट रहे हैं। और जिस तरीके की ये न्यूज़ रही, बड़ा निराशाजनक रही। आयोग से अपेक्षा नहीं बनती है। आयोग एक बहुत जिम्मेदार संस्था है, और मैं सच बताऊं, यदि UPSC से कंपेयर करें तो जितने भी आयोग हैं, खासकर लोक सेवा आयोगों की स्थिति बहुत ही, मतलब पता नहीं किस आधार पे निर्णय होते हैं, क्या चीज़ें सोची जाती हैं, क्या समझी जाती हैं, क्या अगले एक निर्णय निर्णायक कभी हो ही नहीं पाता है। एक निर्णय के बाद फिर अगला निर्णय, फिर अगला निर्णय, फिर अगला निर्णय, वही स्थिति बन जाती है। तो कहीं ना कहीं पे ये अपने आप में बहुत ही भेदभावपूर्ण होगा। तो मैं आप सभी से आग्रह जरूर करूंगा, लगातार यदि आप मेल कर सकते हो मेल करिए, ट्वीट कर सकते हो ट्वीट करिए। 11 नवंबर को यदि आप प्रयागराज जा सकते हो तो जाइए, लेकिन अपनी सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आप सभी अपनी असहमति अवश्य दर्ज कराइए। आप इसमें पीछे मत रहिए। अपनी असहमति दर्ज नहीं कराएंगे पता ही नहीं चलेगा। और यहाँ पर छात्रों की एकजुटता सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। यदि सब एक जैसे सोचेंगे, एक जैसे विचारों से जुड़े रहेंगे, सबका प्रभाव आपको भी पड़ेगा। ये आपकी लड़ाई है, आपकी अपनी लड़ाई है, आपको अपने लिए आयोग से लड़ना है और अधिकारों के लिए लड़ना कोई भी गलत बात नहीं है। यह हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, जहां पे गलत होगा वहां पे आवाज़ उठानी चाहिए। और ये बिल्कुल गलत है, बिल्कुल भेदभावपूर्ण है। जहां पर भी Normalization हुआ है वो परीक्षाएं आज उनकी शुचिता पवित्रता बची नहीं है। आप एसएससी का एग्जाम देख लीजिए। समस्या यह है कि यहाँ पर मैथ और रीजनिंग का बहुत बड़ा वेटेज नहीं है, यहाँ पे जीएस का वेटेज बहुत ज़्यादा है। और जीएस एक सब्जेक्टिव मैटर होता है। कोई भी टॉपिक, कोई भी विषय, कोई भी सब्जेक्ट आपके लिए आसान हो सकता है, दूसरे बच्चे के लिए कठिन हो सकता है। तो यहाँ पे ये तय कर पाना कि कौन सा क्वेश्चन किसके लिए कठिन है, किसके लिए कौन सा क्वेश्चन आसान है, ये अपने आप में और भी कठिन हो जाएगा। तो इसलिए UPPCS के जितने भी छात्र हैं, आरओ के जितने भी छात्र हैं, अपना असहमति जरूर दर्ज कराएं। असहमति दर्ज कराने के जितने भी डिजिटल और सोशल माध्यम हैं उनका भी सहारा लें। और बिल्कुल भी आप ये मत सोच के बैठिएगा कि ये लड़ाई आपके भाई, आपके दोस्त, आपके मित्र रोड पे लड़ रहे हैं, आपको कोई भी वाकया नहीं है। आपको उनकी पूरी चिंता होनी चाहिए, क्योंकि आपकी लड़ाई के लिए वो हैं। और यदि आप उसमें अपना योगदान जिस तरीके से दे सकते हो, मैं पूरी तरीके से इस जो मुहिम है उसमें पूरी तरीके से सभी छात्रों के साथ हूं और मैं आप सभी के साथ हर मोमेंटम में रहूंगा। मेरा जो भी योगदान हो सकेगा मैं पूरा योगदान करूंगा। Normalization हर स्थिति में हटना चाहिए, Normalization को स्वीकार नहीं किया जा सकता है। Normalization इस परीक्षा को गर्त पे ले जाएगा। और मैं तो कहता हूं, देखो कुछ एग्जाम ऐसे हैं, जैसे यूपी पुलिस के ही एग्जाम को देख लीजिए, यूपीएसआई के एग्जाम को देख लीजिए। मैं ऐसे बहुत सारे अभ्यर्थियों को जानता हूं जिनका स्कोर अच्छा रहा लेकिन Normalization के कारण से वो छट गए। अभी आप में से बहुत सारे लोग इसके दंश को नहीं समझ पा रहे होंगे, लेकिन जो इस दंश से गुजरे हैं, जिन्होंने Normalization जैसी प्रक्रिया से अपने आप को जो जूझे हैं, उनको पता है इसका दर और दर्द और इसका दंश, ठीक है। तो इसलिए जो UPPCS और आरओ वाले बच्चे हैं, आप सभी लोग सचेत और सतर्क रहिए। और आयोग के इस नोटिफिकेशन में जो हमारा सिर्फ एक ही डिमांड है, Normalization खत्म होना चाहिए। एक शिफ्ट में एक ही दिन में UPPCS का पेपर करवाया जाना चाहिए और ro/aro का भी पेपर करवाया जाना चाहिए।
परीक्षा आप आज ले लीजिए, दिसंबर में ले लीजिए, यदि आपको लग रहा है कि जो नियम और कानून है परीक्षा की तिथि को आगे बढ़ाया जाना चाहिए, वो भी स्वीकार्य है, लेकिन परीक्षा किसी भी हालत में दो शिफ्ट में स्वीकार नहीं हो सकती है, Normalization की प्रक्रिया स्वीकार नहीं हो सकती है। इस पे मैं अपनी तरफ से और आप सभी जितने भी छात्र हैं, आप सभी भी अपनी असहमति जरूर दर्ज कराइए, ये बहुत जरूरी विषय है।